आप देख रहे हैं युकलाइब उत्राखन जुनून सज दिखाने का उन्होंने जो सभाक रोड जनता हैं जिसका हिस्साब मैं हुन इससे आप भी हैं उन सब्की जो इच्छा हैं उन सब्की जो भविषय के लिए जो घ्रीआ हम दूश। कैसा होना जी थी है?.. उसकी कौन कौन से फील्ड हैं कौन कौन से वो सेक्टर हैं जिसमें लोग आकर कि हाँ पुझीनी बेश करें इनको इडेंटिफाय करा गया हमारी जो पॉलिसी हैं अगर कोई आता है तो पॉलिसी ऐसी होने चीए कि आदमी को नहीं अच्छा लगे सिंगल विंडो सिस्टम इसको बोल कि किन किन जगों पर एक करा जाएगा फिर उसके बाद में अब इसको ना सम्झाना है तो सम्झाने के लिए एक तो है कि ठीक है आप पॉलिसीटी कर लो आप अगबार में निकाल लो लेकिन अगर खुद प्रैक्टिकली जा करके कोई टीम जगे-जगे समझाए तो उसका न इंडिया के भार इंग्लेंड में बहुत बड़ा आज एक इंडियन विचार की तरफ हिमाले के विचार की तरफ एक सोसाइटी एक कल्चर है यह उनाइटेड अरब इमिलिट्स अभी और मिदेशों से ना कॉले आ रही है वो रिक्वेस्स आ रही है कि आप यहां पे भी आक इंडिया के मंत्री जी अपनी टीम को ले करके जो की बीच बीच में लोगों से फीट बैक आरे हैं उनसे टीम करेक्शन भी कर दिया है और उसको ले करके इंडिया की अलग अलग यह जा करके रोडशो कर रहे हैं लोगों से मिल रहे हैं वहां के जो इंवेस्टर्स हैं वहा कि जो हम सोच रहे थे कि 8-9 दिसंबर को जब समेट होगी तो उसमें टार्गेट रखा गया है धाई लाग करोड रुपे का इंवेस्मेंट अगर आए तब हम उत्राखंड में बहुत सारी सुविधाओं की तरफ और ज्यादा इंकरेजमेंट से काम कर सकते हैं जो कि गंता के लिए जो कि समाज के लिए जो प्राकरती के लिए अच्छी होगी अभी एक मैना बचावा है इस समेट को और करीब 40 परसेंट जो हमने धाई लाग करोड का 40 परसेंट अभी अलग-अलग जगे जाकर के जो मुख्यमंत्री जी म करेंगे लेकिन इंकरेजमेंट वाली बार हम सवा करोड लोग जो हैं जिसके लिए मुख्यमंत्री जी बहुत ज्यादा कोशिश कर रहे हैं कि कैसे हमारी सोच को लोगों को ला करके उनसे इंवेस्ट करा करके पूरा करा जाए तो हमें दिख रहा है बड़ा अच्छा एक प और प्र­के लोगों को दॉनीकि Kraft करके में देखिए नहीं ने जीट के साथ हैं आगता है यह अचछे तरीके से चल रहा है sugar तो रोजगार का ज्रिया बनेगे और राजियों के लिए आसपास के राजеше हैं वागे लोग भी आकर के यहां पर रोजगार के तरीके ढूंड सकते हैं यहां लोगल तो हो गई लेकिन भारवालों का आना एक और पॉजिटिव मैसेज इसले जाएगा कि यहां से कमा करकी जब वो जाते हैं और जाकर के अपने राज्यों में अपने परिवार को देखते हैं अपने घर को देखते हैं तो उनके अंदर भी ना वो भावना आएगी जो यहां के समाज की है कि हम खुद अपने आप मेहनत करके मुश्किलों में रह करके कभी किसी दूसरे को भी इंकरेज करें प्रागर्ति की तरफ देखो आपस में जोट करके रहो तो यह सब दीजे पॉजिटिव वो भी आईए